हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel cool boy Kulbeer में। आज का वीडियो उन सभी के लिए है जो कि इंतज़ार कर रहे थे, जो आज डेट थी कोर्ट केस की, ये बोल रहे थे कि सीईटी के ऊपर कोर्ट केस हो गया है, तो उसके रिगार्डिंग और साथ में जो ग्रुप सी की वैकेंसियों का नोटिस आ भी चुका है आपके पास, पीडीएफ देखने को मिल गई होगी कि किस किस में कितनी वैकेंसियाँ निकली हैं। साथ में जो ग्रुप सी की परीक्षा होनी है वो कब तक होगी, सीईटी क्वालिफाई होगा या नहीं होगा, तो इन सबको लेके आज के वीडियो में हम आपके लिए ये लेके आए हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और सीईटी से संबंधित या फिर हरियाणा के किसी भी एग्जाम से संबंधित आप जानकारी पाना चाहते हैं तो चैनल के साथ ज़रूर जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो जब भी डालें तो वो आपके पास पहुंचे। अगर आप नोटिफिकेशन रिंग का ऑप्शन दबाते हैं तो आपके पास नोटिफिकेशन भी आ जाएगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन दबा सकते हैं। ठीक है, तो बात करते हैं सीईटी को लेकर जो न्यूज़ आई है, कोर्ट केस की जो डेट थी वो आपकी आगे तक अब बढ़ा दी गई है 25 जुलाई। जी हाँ, 25 जुलाई आपकी जो सीईटी क्वालिफाई को लेकर जो डेट थी वो आपकी बढ़ा दी गई है। जी हाँ, तो अब क्वालिफाई होना तो मुश्किल हो गया है क्योंकि उस समय तक तो जो हरियाणा सरकार है वो जो ग्रुप सी की अभी वैकेंसियाँ निकलनी है, नोटिफिकेशन आ चुका है, तो उसके लिए जो पैटर्न इन्होंने तैयार किया है कि कैसे कैसे भर्ती करनी है तो वो तब तक तो ये कर लेंगे क्योंकि काफ़ी लंबी डेट आई है ये 25 जुलाई। तो अब जो फॉर्म चले हुए हैं आपके सीईटी के करेक्शन के लिए, जो पाँच नंबर वाले थे उनकी भी लास्ट डेट जाने को है। तो अब आपका रिजल्ट जो दोबारा से रिवाइज़ किया जाएगा, तो आपका रिवाइज जो रिजल्ट होना है वो लगभग ये लगा लीजिए आज से दस दिन बाद, यानी कि जो आपकी लास्ट डेट है उसके दस दिन बाद आपका रिवाइज रिजल्ट घोषित होगा। जो सूचना मिली उसी के आधार पर बता रहे हैं। तो लगभग ये लगा लीजिए तीन या चार मार्च तक आपका रिजल्ट जो है वो घोषित किया जाएगा दोबारा से रिवाइज रिजल्ट सीईटी का। उसमें जिसको पाँच नंबर नहीं लगे हैं या फिर जिसने विड्रा कराने हैं तो सब मिला के वो रिजल्ट आएगा आपका तीन या चार लगभग मार्च को। ठीक है, तो उसके बाद ही जो आगे की प्रोसेस है ग्रुप सी वैकेंसीज के लिए वो आपकी हो पाएगी। ये लगा लीजिए रिजल्ट आने के पाँच सात दिन के बाद आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा जो ग्रुप सी की वैकेंसी है उनको भरवाने के लिए कि आप प्रेफरेंस फिल कर सकते हैं, किस किस कैटेगरी के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, तो वो अप्लाई होने शुरू हो जाएंगे। लगभग ये लगा लीजिए दस या ग्यारह मार्च तक आपके अप्लाई होने शुरू हो जाएंगे और लगभग पूरी मार्च में आपके ये फॉर्म जो है अप्लाई करवाए जाएंगे। जहाँ तक एस्टिमेट लगाया जा रहा है तो लगभग मार्च के अंदर आपके सी ग्रुप के लिए।
फॉर्म भरवा लिए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद एग्ज़ाम की बात करें तो लगभग ये लगा लीजिए एक या डेढ़ महीना, यानी कि मार्च के बाद अप्रैल को छोड़ दीजिए, मई के लास्ट तक आपके एग्ज़ाम होने की पूरी पूरी उम्मीद है, ठीक है। तो डीमोटिवेट नहीं होना है, जिसने भी तैयारी कर रखी है या फिर कर रहा है तो वो अपनी तैयारी लगातार करता रहे, ठीक है। 2023 में आपका जो टारगेट है वो बिल्कुल पूरा हो पाएगा अगर आप तैयारी करते रहेंगे तो, ठीक है। तो सी जो ग्रुप सी की परीक्षा होनी है वो लगभग ये लगा लीजिए आप मई, मई के अंदर जो वो आपकी परीक्षा हो सकती है, ठीक है। यही अभी पुष्टि की जा रही है। जो क्वालिफाई होने की बात थी वो तो अब मुश्किल ही लग रही है, क्योंकि तब तक तो आपकी जो ये भर्तियां हैं ये इनका एग्ज़ाम करवा लिया जाएगा, उसके बाद ये क्वालिफाई नहीं होगा जहाँ तक हमें लग रहा है, ठीक है। तो ये बात थी जो आपको बतानी ज़रूरी थी, इसीलिए आज का ये वीडियो बनाया है। तो सभी के साथ वीडियो को शेयर करें दोस्तों, जिसको नहीं पता वो अपनी तैयारी अच्छे से कर सके और जो कर रहा है वो करता रहे, डीमोटिवेट ना हो। तो सभी के साथ ये वीडियो शेयर ज़रूर करें, ठीक है। हो सकता है आपके एक शेयर से किसी बंदे को मोटिवेशन मिल जाए और वो अपनी तैयारी अच्छे से कर पाए, ठीक है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, और भी अच्छी अच्छी न्यूज़ आपके लिए लेकर आते रहेंगे। तो चैनल के साथ बने रहिए। धन्यवाद।